दोस्तो पित्र पक्ष में किये गए कार्यों से आपके पित्रों का आशिर्वास सदाही आपको प्रावत होता है। ऐसा माना जाता है कि पित्र पक्ष में पित्र प्रसन होते हैं तो जीवन में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं। लेकिन जब पित्र नाराज होते हैं तो कई प्रकार की पुरेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ता है जीवन में इस तरह के लक्षन अगर आपको दिखाई दे तो समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे नाराज है दोस्तों अगर आपकी जमापुंजी धीरे धीरे नश्ट होने लगी है घर में तनाव और कले का माहौल बना रहता है और घर के सदस्यों में हमेशा ही वाद विवाद की इस्तिती बनी रहती है तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रुष्ट है वहीं अगर घर के बड़े सदस्यों के सम्मान में कमी आने लगती है रोगों से आपको छ शही मान लेना चाहिए कि आपके पित्र आपसे रूष्ट है इसके अलावा दोस्तों अगर आप कुछ उपाई पित्र पक्ष के दोरान करते हैं तो आपके पित्र आपसे प्रसंद होते हैं और पित्र आशिरवात से आपके जीवन के सभी कारें बनने लगते हैं हर प्रकार की स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कई बार कड़ी मेहनत के बावजूद भी मन्चाह फल नहीं मिल पाता है। इसके कारण जीवन में असिरता आ जाती है और धनसंबंदी समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। जोतिस के अनुसार कुंडली में ग्रेक कमजोर होने से ऐसी परिशानिया उत्पन होती है। ऐसे में अगर आप कुछ उपाय कर लें तो इन समस्याओं से छुटकारा पाय जा सकता है। तो चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताते हैं जिसे अपनाने से आप अपने जीवन में आ रही सभी प्रका हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों पूजा या किसी भी धार्मिक काम में चावल का विशेश महत्ब होता है। साथ ही जोती साष्तर की माने तो चावल का सीधा संबन्द चंद्रमा से भी होता है। इसलिए रोजाना माते पर चावल का तिलक लगाएं इससे आप कुंडली में चंद्रवा बहुत मजबूत हो जाता है और इससे आपकी सभी धन संबंदी समस्या दूर हो जाती है इसके लिए आप एक चुटकी चावल ले करके या पर गिंती से लेना चाते हैं तो दस ग्यारा चावल ले करके आप इने कूट कर टीस ले और फिर इने थोड़ा सा पानी मिला कर अपने माते पर तिलक लगा कर ही अपने किसी महतुपूर्ण काम व्यवसाय नोकरी आदी के लिए जाएं आपको अपने कामों में सबलता मिलेगी और नोकरी व्यवसाय आपके दोनों ही दोड़ पड़ेंगे दोस्तो वैसे तो यह उपाय किसी भी दिन किया जा सकता है लेकिन अगर पूर्णिमा है या फिर कोई सुमोरत बन रहा है तो लाल रंग के रेश्मी कपड़े में 21 चावल के दानों को हल्दी से रंकर के बांद ले फिर माता की चोकी बनाकर उनकी तस्वीर उस चोकी पर स्थापित कर दे फिर देवी मा के आगे उस कपड़े को रख दे देवी मा की पूजा करने के साथ कनकधरा अस्त्रोत मंतर का पाट करे फिर पागी के चावल अपने घर में जहां कहीं भी आप धन रखते हैं उस धन रखने वाली जगाँ पर रख दें इससे पैसों की किलत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आपके घर की तिजोरी हमेशा के लिए ही बढ़ी रहेगी और देवी माग लक्षमी की किरपा आप और आ इपजी के मंदिन में जाकर शिवलिंग पर एक-एक मुठी करके अरफित कर दें इस बात का आप विशेश ध्यान रखें कि आप जो चावल ले करके जा रहे हैं वे खंडित ना हो यानि कि तूटे फूटे ना हो बाकी के चावल आप गरीवों में या पर जरूरत मंदों मे दान कर दें इस उपाई को लगातार आप पांच बार करें इससे धन प्राब्ती के योग बनेंगे लेकिन एक बार आप इस उपाई को केवल हफ़ समबार के दिन किया है आप से पांच बार करें। इसके अलावा दोस्तों, नोकरी वे कारोवार से जुड़ी समस्याइं हैं, जो आपको बहुत परिसान कर रही हैं। तो आप क्या करें? घर पर मीटे चावल बना कर कोवे को खिला देजें। इसे कारोवार और नोकरी से जुड़ी हुई सभी समस्या दूर हो जाती हैं। आएके नए स्त्रोच भी बनने लगते हैं और साथ ही आपकी नोकरी वेवसाई में तरक्की होने लगती है। रात को दस बजे घर की उत्तर दिशा में एक चोकी रखकर उस पर एक कलस स्थापित करें। कलस को स्थापित करने से पहले आप कलस के ऊपर कलावा अवश्य भांदे। इसके बाद आप कलस पर केसर से स्वास्तिक बनाएं और उसमें अर्थात कलस में पानी, दुरुवा, चा चावल भर करके उसे कलस के ऊपर रख दे। प्लेट इतनी बड़ी होनी चाहिए जो कलस का मूँ ढख ले। अब आप स्रियंत्र की स्थापना करके चौमु की दिया जलाकर कुम-कुम और चावल से पूजा करके माता लक्ष्मी के कनकद्राश्त्रोत का पाठ करें। इसे मन बंते-बंते काम अगर आपके बिगड़ जाते हैं तो इसके पीछे का कारण आपका पित्रदोस भी हो सकता है। इससे बचने के लिए आप चावल की खीर और रोटी लेकर अमावश्या के दिन कौवे को अवश्य खिलाया करें। इससे पित्रों का आशिरवात तो मिलेगा आपको समाज में यस और मान सम्मान भी बढ़ेगा और वयववब और सम्मान की प्राप्ती भी होगी। इसके साथ-साथ आपको जीवन की जो भी असरत अशिर्ता है वह दूर हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक क कमेंट में जैबजरंगबली जैमातादी अवसे लिखें तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखना न भोले जैबजरंगबली जैमातादी